Hello students, I hope you are fit and fine. आज हम करने जा रहे हैं बहुत ही interesting topic electricity and circuits. इस चैप्टर में हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे? Electric cell, a bulb connected to an electric cell, an electric circuit, electrical, electric switch, conductor and insulator. NCERT के ये टॉपिक्स हैं जो आपकी बुक में गिवन हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले देखिए name of the chapter, electricity and circuits. Electricity means इस चैप्टर में हम Electricity की बात करेंगे, उससे रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनकी बात करेंगे। Electricity क्या है? Electricity एक एनर्जी है जिससे हम क्या करते हैं, अपने बहुत सारे काम करते हैं, क्योंकि एनर्जी जो होती है ये हेल्प करती है हमें डिफरेंट काइंड के काम करने के लिए। हम पीछे करके आए हैं chapter light shadow and reflection, उस चैप्टर में भी हमने देखा था कि लाइट भी एक एनर्जी होती है, ऐसे ही Electricity भी क्या है, एक एनर्जी है। ऐसे हीट एनर्जी है, साउंड एनर्जी होती है, ऐसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। तो एनर्जी का काम होता है हेल्प करना चीज़ों को काम करने के लिए। द एनर्जी क्या होती है, एक ऐसी चीज़ होती है, anything which help us to do the work. ऐसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी से भी हम बहुत सारे काम करते हैं, जैसे कि आपके घर में लाइट्स होती हैं, लाइट की वजह से देखो आप कितने सारे काम कर सकते हो। डार्क रूम में बैठ के स्टडी तो नहीं कर पाओगे, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, आपको लाइट्स चाहिए। आपके घर में बहुत अच्छी अच्छी लाइटनिंग सिस्टम है। ऐसे ही कई बार फेस्टिवल पे हम लाइटनिंग करते हैं हमारे घरों में, तो हमारे घरों को डेकोरेट करने के लिए भी लाइटनिंग की जाती है जो Electricity से ही पॉसिबल होती है। आपके घर में बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेज हैं, वॉशिंग मशीन होती है जो Electricity से चलती है, तो आपके कपड़े बड़े अच्छे से धुल के आते हैं। आपका रेफ्रिजरेटर है, फ़ैन है, टॉर्च है, Bulb है, तो कितने सारी इलेक्ट्रिकल चीज़ें हैं जो किससे चलती हैं, किसकी हेल्प से चलती हैं, Electricity की हेल्प से चलती हैं बच्चों। ऐसे ही सपोज कर लो आपने वाटर है, पानी है, आप फिफ्थ फ्लोर पे रहते हो, वहाँ तक का आप पानी कैसे लेके जाओगे? आपने अपनी टंकी को फिल करना है, वाटर टैंक को फिल करना है, तो कैसे करोगे आप? पानी खुद लेके जाओगे? नो। हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल पंप की हेल्प से क्या करते हैं, वाटर को हमारे टैंक में फिल कर लेते हैं। ऐसे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। वो प-, पंप कैसे चलता है? Electricity की हेल्प से। मीन्स जो Electricity है ये हमारी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि Electricity से हम बहुत सारे काम करते हैं, इवन कि सारे ही काम करते हैं, बहुत सारे नहीं, बहुत सारे क्या, सारे ही काम हमारे Electricity से जुड़े हुए हैं। लाइटनिंग हो गई, फ़ैन का चलना, रेफ्रिजरेटर का चलना, पंप का चलना, तो ऐसे जो है Electricity का रोल है हमारी लाइफ में। तो हमें Electricity मिलती कहाँ से है, क्या है सोर्स Electricity का? आपको पता है कि हमारे पास पावर प्लांट्स होते हैं जहाँ पे Electricity क्या होती है, प्रोड्यूस, प्रोड्यूस नहीं बोल सकते क्योंकि हमारे पास एक लॉ है। क्या है वो लॉ? वो लॉ था कि जो एनर्जी होती है, एनर्जी को ना ही तो हम क्रिएट कर सकते हैं, energy neither be created nor destroyed. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लॉ है, इसको थोड़ा सा समझेंगे। मींस एनर्जी को ना ही तो हम क्रिएट कर सकते हैं ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। क्या है इस चीज़ का मीनिंग? हमारे यूनिवर्स में जितनी भी एनर्जी है वो कांस्टेंट है, उसको हम क्रिएट नहीं कर सकते। उससे अभी मैंने बोला था आपको पीछे कि Electricity को हम प्रोड्यूस करते हैं, नहीं, Electricity को हम प्रोड्यूस नहीं करते, हम Electricity को कन्वर्ट करते हैं। आपको पता है कि Electricity बनती कैसे है, वाटर से बनाते हैं या स्टीम से बनती है। जो कोल पावर प्लांट स्टेशंस हैं वहाँ से हमारे पास क्या आती है, Electricity. तो क्या किया जाता है, वाटर एनर्जी होती है, जो वाटर के अंदर एनर्जी है उसी को Electricity में कन्वर्ट किया जाता है। वाटर के अंदर जो एनर्जी होगी, ये आपको हायर क्लासेस में स्टडी करने को मिलेगा कि वाटर के अंदर कौन सी एनर्जी होती है। वाटर के अंदर एक एनर्जी होती है स्टोर्ड, क्लियर। उस एनर्जी को हम किसके अंदर कन्वर्ट करते हैं, Electricity से। ऐसे ही जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं वहाँ पे कोल की हेल्प से Electricity क्या की जाती है, कन्वर्ट की जाती है, एनर्जी को कन्वर्ट करना, क्लियर। तो जो Electricity है ये क्रिएट नहीं करते ना ही, मीन्स हमने देखा है कि Electricity क्या है, बेसिकली एक एनर्जी है, ये हम कन्वर्ट कर लेते हैं, कन्वर्ट होता है। एनर्जी के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हैं ना, वो एक दूसरे में क्या होती रहती हैं, कन्वर्ट। ऐसे ही एनर्जी लाइट में भी कन्वर्ट हो जाती है, एनर्जी साउंड में भी कन्वर्ट हो जाती है, एनर्जी हीट में भी कन्वर्ट हो जाती है, एनर्जी Electricity में भी कन्वर्ट हो सकती है। ये एनर्जी की डिफरेंट डिफरेंट क्या है, स्ट्रक्चर्स हम बोल सकते हैं, फॉर्म्स हैं। ऐसे जैसे आपके घर में आटा होता है, डो है, आप उसकी चाहे राउंड शेप में चपाती बना सकते हो, आप उसको स्क्वेयर में भी बनाते हैं, ऐसे है तो वो किससे बनी हुई हैं, एक ही डो से बनी है, शेप अलग अलग है। ऐसे ही है वो एनर्जी ही, चाहे इलेक्ट्रिक हो, चाहे लाइट हो, चाहे साउंड हो, चाहे हीट हो, तो बेसिकली है वो एनर्जी ही। तो एनर्जी जो है ये कन्वर्ट हो जाती है एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में, इनको हम क्रिएट नहीं कर सकते। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। तो एनर्जी जो है Electricity वाली, वो कहाँ पे प्रोड्यूस होती है या कहाँ पे हम उसको कन्वर्ट करते हैं, वो होती है पावर प्लांट्स में। पावर प्लांट आगे उसको पावर स्टेशन में भेज देते हैं। जो इलेक्ट्रिकल टावर आपने देखे होंगे, आपके घरों के पास भी लगे होते हैं टावर्स, खंबे जिसको आप बोलते हैं, उसके साथ ऐसे वायर्स अटैच होती हैं, वो हेल्प करते हैं कि वहाँ से पावर प्लांट के बाद पावर स्टेशन और पावर स्टेशन से हमारे घरों तक जो है Electricity पहुंचती है। देखिए कैसे।
पहले पावर प्लांट जो होते हैं वहाँ पे Electricity को कन्वर्ट किया जाता है, फिर वहाँ से Electricity पावर स्टेशंस में जाती है, फिर पावर स्टेशंस जो है वो सेंड करते हैं Electricity को हमारे घरों में। मीन्स पावर स्टेशन जो होते हैं, power station provide us the electricity. ये आपकी एनसीईआरटी में गिवन है। पावर स्टेशन क्या करते हैं, हमें Electricity प्रोवाइड करते हैं जिससे हम हमारे बहुत सारे काम करते हैं। तो ये था हमारे पास इंट्रोडक्टरी पार्ट। उसके बाद है हमारे पास Electrical Cell. Electric Cell क्या चीज़ है, आपने सेल तो देखा ही होगा स्टूडेंट्स, आपके रिमोट में भी सेल होते हैं, कुछ टॉयज़ होते हैं उसमें सेल होते हैं। तो ऐसे ही आपने जो आते हैं ना मार्केट में एवरीडे के भी आ जाते हैं, ड्यूरा सेल के भी आते हैं, ऐड भी आती है, सेल्स होते हैं। कभी देखा है आपने सेल को? सेल के ऊपर एक टिप होती है और उसका एक बेस होता है, दोनों ही मेटेलिक होते हैं। देखा है कभी ध्यान से? अगर हम यहाँ पे कोई सेल ड्रॉ करें, मान लीजिए एक सेल है ऐसे, उसका नीचे वाली प्लेट लगी होती है ऐसे मेटेलिक प्लेट। एक तो मेटेलिक प्लेट होती है जिसे मेटल डिस्क भी बोल सकते हैं, और उसके ऊपर वाला थोड़ा सा ऐसे पॉइंटेड होता है, देखा है कभी? ये हो गई टिप उसकी, क्लियर टिप पार्ट, ये भी मेटल टिप है। तो कभी आप सेल को देखो, यहाँ पे सेल के ऊपर ऑलरेडी एक निशान बनाया होता है पॉजिटिव और नेगेटिव। अभी आपके घर में कोई भी सेल हो उसको ध्यान से देख, जहाँ पे टिप होगी वहाँ पे पॉजिटिव लिखा होगा, छोटा सा ऐसे साइन बनाया होता है सेल के ऊपर भी, और नेगेटिव भी होता है। ये क्या है, दो, ये है हमारे पास टर्मिनल ऑफ द सेल। क्या होते हैं, terminal, terminal of cell. Terminal कितने हैं हमारे पास, टू टर्मिनल हैं, एक है पॉजिटिव, दूसरा है negative terminal. Positive and negative terminal of the battery और सेल। तो हमारे पास ये पॉजिटिव टर्मिनल है जी, ये नेगेटिव टर्मिनल है। होता क्या है Electric Cell? Electric Cell जो होता है इसके अंदर क्या होता है, अगर हम अंदर देखें, वैसे तो वो हमें तो ऐसे एक राउंड सी स्ट्रक्चर लगती है, सिलेंड्रिकल सा है, लेकिन उसके अंदर एक केमिकल फिल किया होता है। वो केमिकल क्या है, वो केमिकल एनर्जी किस में कन्वर्ट हो जाती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो होता क्या है सेल, अगर हम देखें तो Electric Cell ये एक ऐसा डिवाइस है which convert Chemical energy into electrical energy. जो केमिकल एनर्जी को क्या करता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। इसके अंदर जो केमिकल है स्टोर किया होता है, जब वो यूज़ अप हो जाता है, जब वो बार बार हम सेल को यूज़ करते रहते हैं, उसका जो केमिकल पूरी तरह यूज़ हो जाता है तो हमारा सेल काम करना बंद कर देता है। फिर हम उसको न्यू वन से रिप्लेस करते हैं। आप क्या करते हैं, आपके रिमोट में जो सेल डालते हो कुछ दिन चलते हैं वो सेल, फिर आप न्यू लेके आते हो, क्योंकि वो सेल के अंदर का केमिकल सारा यूज़ हो चुका है। वो जितना केमिकल उसमें जितनी एनर्जी थी वो सारी कन्वर्ट हो चुकी है अब इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। अब वो दोबारा से वो एनर्जी प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसको न्यू वन से रिप्लेस कर देंगे। क्लियर? तो ये था हमारे पास सेल के बारे में कि सेल क्या होता है, एक ऐसा डिवाइस है जो केमिकल एनर्जी को किस में कन्वर्ट कर देता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। जब इसका पूरा केमिकल यूज़ हो जाए तो ये काम करना बंद कर देता है और हम क्या करते हैं, इसको न्यू वन, एक न्यू सेल लेके आएंगे और उससे रिप्लेस कर देंगे। ये वाले हम थ्रो कर देंगे, फेंक देंगे, अब ये किसी काम के नहीं रहते हैं क्योंकि इसने अब कोई भी एनर्जी हमें प्रोवाइड नहीं करनी है। तो ऐसे ही हमारे पास इलेक्ट्रिक BULB भी होता है। देखा है कभी टॉर्च का BULB, उसके भी टू terminals होंगे। जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं इनके टू terminals होते हैं, पॉजिटिव एंड टर्मिनल। अगर हम BULB को देखें, कभी देखा है छोटा सा टॉर्च BULB ऐसा, तो ये टॉर्च BULB का जो कांच का ये पार्ट है, ग्लास का जो केज है, ये किसके ऊपर अटैच होता है, मेटल का बेस। ये मेटल बेस है, ये मेटल बेस है, इसके ऊपर ये क्या लगा हुआ है, एक पूरा राउंड सा आप देखते हो BULB के ऊपर कांच का पूरा कवर। तो इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर एक Filament होता है। इसके अंदर क्या है, BULB के अंदर ये वाली वायर जो है इसको हम बोलते हैं Filament. यही तो ग्लो करता है, जब हम इसको Electricity से कनेक्ट करेंगे तो ये Filament गर्म हो जाता है। गर्म होने, क्योंकि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है बहुत हाई होता है और ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, हीटिंग बहुत जल्दी ये हीट अप हो जाएगा। क्लियर? बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और उससे क्या होगा, ये ग्लो करता है। फटाफट से गर्म होने के बाद ये ग्लो करता है। आप देखते हैं जैसे आप BULB जलाते हो तभी वो लाइट देना शुरू कर दे, एकदम से वो गर्म हो जाता है ना, देखा है ना आपने इसका। हम्म, तो ये Filament किस मेटल से बना होता है, ये टंगस्टन, टंगस्टन मेटल है जिससे ये Filament बनाते हैं। बहुत पतला सा होता है ये Filament. तो अब हम इसमें देखेंगे कि BULB के टर्मिनल कहाँ पे, एक तो नीचे बिल्कुल बेस पे उसका टर्मिनल होता है, ये वाला, ये होता है जी पॉजिटिव टर्मिनल, और इसके एक सेंटर में यहाँ पे होता है टर्मिनल जो है जी नेगेटिव टर्मिनल। क्लियर?
हम्म तो यहाँ पे टू टर्मिनल्स हैं Bulb के, एक यहाँ से वायर निकलेगी, एक यहाँ से वायर हम निकालेंगे। मान लो ये वायर है, तो ये Bulb के बारे में, और इसको हम किसी सेल से अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो, मान लो एक सेल है, सेल का ये पॉजिटिव है जी, ये नेगेटिव है, तो अब क्या करोगे, हमने पॉजिटिव को किससे कनेक्ट करना होता है, नेगेटिव टर्मिनल से। ये हमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पता होना चाहिए। हम पॉजिटिव टर्मिनल को किससे कनेक्ट करेंगे, नेगेटिव टर्मिनल। ऐसे नेगेटिव को किससे कनेक्ट किया जाएगा, positive terminal of the cell. मान लीजिए ये Bulb के टर्मिनल थे और ये सेल के टर्मिनल्स हैं, तो अब देखिए ये अब क्या है, सेल का नेगेटिव टर्मिनल, तो कहाँ अटैच किया जाएगा, पॉजिटिव से। इसको यहाँ पे हम क्या कर देंगे, कनेक्ट कर देंगे यहाँ पे, और ये पॉजिटिव टर्मिनल था, इसको यहाँ से वायर आ रही है तो कहाँ पे कनेक्ट कर देंगे इसको हम, नेगेटिव से। तो आपका Bulb क्या करना शुरू कर देगा जी, ग्लो करना शुरू कर देगा। Bulb क्या करना शुरू कर देगा, ग्लो करेगा, क्योंकि हमने पॉजिटिव को नेगेटिव से टर्मिनल से अटैच करना है और नेगेटिव को पॉजिटिव से। अगर आप पॉजिटिव को पॉजिटिव से कर दोगे, नेगेटिव को नेगेटिव से कर दोगे, तो क्या होगा, आपका Bulb ग्लो नहीं करेगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Bulb जो है अगर वो ग्लो नहीं करना है, मान लो आपने उसको अच्छे से कनेक्ट कर दिया पॉजिटिव को नेगेटिव से, नेगेटिव को पॉजिटिव से, फिर भी आपका Bulb ग्लो नहीं कर रहा, क्या रीज़न हो सकता है, क्या रीज़न हो सकता है बच्चों बताइए। Bulb आपका क्या हो गया है, फ्यूज़ हो चुका है जी। Bulb क्या हो गया है, फ्यूज़। Bulb फ्यूज़ का मतलब इसका जो Filament है कई बार वो ब्रेक हो जाता है। क्या हो जाता है, ब्रेक हो गया Filament, Filament ब्रेक हो गया, इसका बीच में गिर जाता है Filament, ब्रेक टूट जाता है। पतली सी तो वायर होती है वो बहुत, कई बार ओवर हीटिंग हो जाती है, बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह, एकदम से बहुत ज़्यादा लाइट आ गई आपके घर में, Electricity एनर्जी, वो इतनी एनर्जी टॉलरेट नहीं कर पा रहा और वो ज़्यादा ओवर हीट हो गया और वो ब्रेक हो गया, Bulb फ्यूज़ हो जाएगा। आप जितना मर्जी उसको कनेक्ट करो और वो ग्लो नहीं करेगा। सारी स्टोरी क्या है यहाँ पे, क्या है, टूट गया है कनेक्शन, यहाँ तक Electricity गई और रुक गई, यहाँ तो अब यहाँ तक कैसे जाएगी, वो जंप तो नहीं करेगी। क्लियर। तो अभी हम नेक्स्ट टॉपिक यही देखने वाले हैं भी क्या हुआ फ्यूज़ होने के बाद भी वो Bulb ग्लो ही नहीं कर रहा, क्या हुआ इस Filament ब्रेक होने के बाद। तो Bulb क्या हो गया, फ्यूज। फ्यूज कैसे हुआ, जब उसका Filament क्या हो गया, ब्रेक हो गया है, उसका पूरा जो कनेक्टिविटी का सर्कल था वो ब्रेक हो गया, वो नहीं चलेगा। तो एक ये रीज़न बन जाता है। तो ये था हमारे पास कुछ टर्मिनल्स के बारे में, कैसे होते हैं हमारे पास चीज़ों के टर्मिनल, कौन सा टर्मिनल कैसे अटैच करना था हमने। क्लियर। तो यही था आपका bulb connected to electrical cell. अभी हमने देखा कैसे एक Bulb को Electrical Cell से हम कनेक्ट करते हैं। ऐसे ही हमारे पास बहुत सारे इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं स्टूडेंट्स, जो हम यूज़ करते हैं। इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस क्या होते हैं? जो Electricity की हेल्प से हम चलाते हैं हमारे घरों में। कौन कौन से? जैसे फ़ैन है, टॉर्च है, Bulb है, और कोई टीवी, टेलीविज़न जिसे आप बोलते हो, टेलीविज़न है। तो ये कुछ अप्लायंसेस हैं। और भी बहुत सारे, वॉशिंग मशीन है, रेफ्रिजरेटर है, कोई भी आपको पता होना चाहिए what is electrical appliances. Appliances होते हैं जो Electricity की हेल्प से चलते हैं, रन करते हैं, वर्क करते हैं। तो ये होते हैं इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस। उसके बाद है हमारे पास an electrical circuit. Electrical circuit क्या है? अभी हमने देखा था कि Bulb का Filament ब्रेक हो गया, वो नहीं चल रहा। Circuit क्या है? Circuit होता है क्लोज्ड पाथ। अभी मैं डायग्राम ड्रॉ करने वाली हूँ। मान लीजिए ये एक सेल है, इसकी टिप पॉजिटिव और ये नेगेटिव पार्ट, और यहाँ पे हमने एक Bulb रखा। इसको अच्छा सा बनाते हैं ना, जैसे पहले बनाया था। एक Bulb है, ये इसका पॉजिटिव है ना, इसको यहाँ कनेक्ट करेंगे और यहाँ से एक यहाँ, यहाँ पे दोनों के बीच में कुछ गैप रहना चाहिए, पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के बीच में ना गैप होना चाहिए। अगर वो इकट्ठे हो जाएंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी। क्लियर? तो हमने इसको कनेक्ट कर दिया है। देखिए Bulb क्या कर रहा है हमारा, ग्लो कर रहा है, इसके अंदर Filament भी है। तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरी मेटल का एक पूरा क्लोज्ड पाथ है। ऐसे आप देख रहे हो पूरा राउंड हमारा जो Current है फ्लो कर रहा है, इसके बीच में से, केमिकल के बीच में से जाएगा Current, ऐसे इस इलेक्ट्रिकल बेस में से, क्योंकि ये मेटल का बना है तो कंडक्टर है, तो ऐसे ही हमारा ये क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है Current. क्लियर? इसको बोलते हैं हम closed path. Closed path taken by current, जिस रास्ते पे चलता है Current उसको हम बोलते हैं circuit. आपकी बुक में circuit बने हुए हैं। तो क्लोज पाथ, वो जो circuit है वो पूरा क्या होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए। पूरा circuit क्या होना चाहिए, क्लोज होना चाहिए। क्लियर? तो मान लीजिए ये आपका सेल लगा है, ठीक है, तो सेल को हम ऐसे डिनोट करते हैं ना, सेल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसे। और Bulb को यहाँ पे हमने एक Bulb लगाया है। क्लियर?
तो आप देखो कि ये पूरा क्लोज पाथ है और आपका Bulb क्या कर रहा है, ग्लो कर रहा है। अगर हम बीच में यहाँ ब्रेक कर दें, वायर आपकी टूट गई है मान लीजिए, ये ब्रेक हो गया आपका circuit, अब यहाँ Bulb आपका ग्लो नहीं करेगा, circuit आपका क्या हो गया है, टूट चुका। अब ये क्लोज थोड़ी है, यहाँ ओपन हो गया ये आपका। तो जब तक पूरा क्लोज रहेगा, जब तक पूरा बंद रहेगा circuit, तब तक, तब ही Current क्या करेगा, फ्लो। जब आपका circuit क्या हो गया, टूट गया है किसी वजह से, या Filament टूट गया था, जब बैटरी में कोई प्रॉब्लम है, मीन्स कनेक्टिविटी नहीं है, आपके रास्ते में कोई प्रॉब्लम है, तो आप क्या कर पाओगे, वो पूरा कंप्लीट नहीं कर पा पाओगे। मान लीजिए आपने आपके घर से आप स्कूल जाते हो और रास्ते में एक ब्रिज था, अगर वो ब्रिज टूट जाएगा तो आप स्कूल नहीं जा पाओगे। क्लियर, आपकी कनेक्टिविटी टूट गई है। क्लियर। तो circuit ऐसा पाथ है, पूरा क्लोज पाथ है, जिसमें थोड़ी सी भी ब्रेकेज अगर है कहीं पे भी, तो उस वजह से वो circuit क्या है, आपका Current जो है फ्लो नहीं कर पाएगा। तो इसी बेसिस पे हमारे पास टू टाइप के circuit होते हैं। Circuit तो एक सिंपल क्लोज पाथ है, सिंपल रास्ता है, बंद रास्ता है जिसके अंदर पूरा Current घूमता है। अगर वो बीच में कहीं पे भी ओपन है, खुला हुआ है, तो हमारा Current फ्लो नहीं करेगा। तो circuit कितने टाइप के हैं, टू टाइप के circuit हैं। एक होता है जी ओपन, एक होता है क्लोज। अगर तो circuit क्लोज है, पूरा बंद है, तो Current क्या करेगा, फ्लो। अगर circuit ओपन है तो Current क्या करेगा, फ्लो नहीं करेगा, Current will not flow. तो ये था आपका Electric Circuit के बारे में। क्लोज्ड पाथ है थ्रू विच Current फ्लो और थ्रू विच Current पासेस। तो उसके बाद हमने देखा कि तुम्हारे पास टू टाइप के circuit हैं, ओपन एंड क्लोज circuit. तो आपने स्विच के बारे में भी देखा होगा। स्विच एक ऐसा device है जो हेल्प करता है हमारा circuit को क्लोज करने में और ओपन करने में। Device which either breaks और क्लोज और कनेक्ट कनेक्ट circuit. Switch का यही तो काम होता है। स्विच आपके घरों में आप बटन दबाते हो, एकदम से Bulb ऑन हो जाता है, बटन क्लोज करते हो। तो स्विच में एक ऐसा पार्ट है, स्विच एक ऐसा device है जो हेल्प करता है circuit को ओपन करने में और क्लोज करने में। जैसे ही स्विच ऑन होगा तो वो circuit को क्या करेगा जी, क्लोज। ये आपको पता होना चाहिए। स्विच ऑन है तो circuit को क्या करेगा वो, क्लोज। स्विच ऑफ है।
Switch off. Switch off है तो circuit खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा, कनेक्टिविटी ब्रेक हो जाएगी, आपका करंट फ्लो नहीं करेगा। जैसे ही स्विच ऑन होगा वो circuit को बंद कर देगा प्रॉपर और कनेक्टिविटी होनी शुरू हो जाएगी और करंट फ्लो करना शुरू कर देगा। आपने देखा भी होगा आपकी बुक में एक सेफ्टी पिन की हेल्प से आपको बताया गया है ना, देखा है आपने? दिखाती हूँ आपको। अभी एक circuit बनाएंगे हम छोटा सा। यहाँ पे मान लीजिए ये हमने ऐसे एक Bulb लगाया है, यहाँ पे सेल लगा था और यहाँ पे मान लीजिए सेफ्टी पिन एक उन्होंने रखा है आपको समझाने के लिए, क्लियर। अगर तो सेफ्टी पिन कनेक्ट है, यहाँ वायर से जुड़ा हुआ, ये वायर है आपकी ये वाली, तो Bulb ग्लो कर रहा है। जैसे ही सेफ्टी पिन इसके अंदर पूरा कनेक्शन दे रहा है ना इसको सेफ्टी पिन, जैसे ये, ये कौन सा अब circuit है, ये क्लोज, ये स्विच का काम कर रहा है। यहाँ पे आपको सेफ्टी पिन की हेल्प से वो बता रहे हैं स्विच है, तो अब ये इससे जुड़ा हुआ है। अब ये स्विच ऑन है, आपका स्विच क्या है, ऑन है, और ये Bulb ग्लो कर रहा है। जैसे ही हम इसको ऐसे कर दिए, अब हम इसको थोड़ा सा टेढ़ा कर दें सेफ्टी पिन को, आप देखो तो सेफ्टी पिन टेढ़ा हो गया है और कनेक्टिविटी क्या हो गई है, टूट गई है। तो स्विच क्या हो गई, ऑफ, और circuit क्या हो गया आपका, ओपन, और आपका Bulb ग्लो करना क्या कर देगा जी, बंद कर देगा। Bulb ग्लो नहीं कर रहा है, नो Bulb ग्लो आपको दिखेगा, कोई Bulb ग्लोइंग नहीं है क्योंकि स्विच ऑफ है। तो अगर स्विच को हम ऐसे डिनोट करते हैं, आप ये पूरा circuit है, circuit में हम सिंबल्स यूज़ करते हैं चीज़ों की, जैसे Bulb के लिए आपको मैंने अभी बताया था, सेल के लिए, तो ऐसे स्विच के लिए सिंबल कैसा होता है हमारे पास, ऐसे आपको दिखाया होगा उन्होंने ऐसे। तो ये स्विच के लिए हमारा क्या है, सिंबल है, स्विच ऑन है। ऐसे ही अगर इसको ऐसे कर देते हैं तो स्विच क्या है आपका, off, switch off open circuit, switch on close circuit. बहुत ही इम्पॉर्टेंट, जिन बच्चों ने ओलंपियाड का पेपर भी देना है उनके लिए भी ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है स्विच वाला पार्ट, क्योंकि ये circuit से कैसे कोरिलेट करता है ये आपको पता होना चाहिए। स्विच ऑन होता है तो circuit क्लोज हो जाता है, स्विच ऑफ है तो circuit ओपन हो जाएगा। अगर circuit क्लोज है तो करंट क्या करेगा जी, करंट बताइए, करंट फ्लो। अगर ये नहीं है तो करंट क्या करेगा जी, नॉट फ्लो। ये तीन चीज़ें तो आप बिल्कुल अपने माइंड में फिट कर लीजिए।
तो ये आपको पूछी जा सकती है ओलंपियाड पेपर में भी, आपके अपने एग्जाम्स में भी। उसके बाद आ गया है हमारे पास last topic, conductors and insulators. कभी आपने कोई वायर देखी हो? देखी है कभी वायर? यस, बहुत मेरे पास भी है वायर एक, ये तो मेरे पास एक मैंने वायर रखी है। ये आप देखो प्लग है, प्लग को आप देखो कि भी पूरी प्लग के ऊपर तो एक प्लास्टिक का कवर है, लेकिन ये जो हम लगाएंगे स्विच में, उसके अंदर जो सॉकेट है हमारा, वो ये सारा मेटेलिक पार्ट है। आप देखो ये मेटल है ना, ये मेटल का बना है, मेटल, बाकी सारा इसके ऊपर क्या है, कवर है, प्लास्टिक कवर है। तो एक साइड से ये लैपटॉप के लिए था, इधर हमने इसको Electricity से लगा देना है, इधर हम इसको कहाँ अटैच कर देंगे, लैपटॉप में, तो आपका लैपटॉप ऑन हो जाएगा। क्लियर? तो Electricity, इलेक्ट्रिकल एनर्जी इसके बीच में से, इसके अंदर मेटल की वायर है। अगर हम इसको कवर को खोल के देखें तो आपके घरों में भी बहुत सारी वायर्स होती हैं, तो उसके ऊपर प्लास्टिक कवर होते हैं, उसके अंदर लेकिन मेटल की वायर होती है। कभी देखा है आपने? यस, क्योंकि मेटल्स जो होती हैं ये good conductor of the electricity होती है। इसका क्या मतलब है? कंडक्टर होता है जिसके बीच में से Electricity क्या हो सकती है, pass. The objects through which electricity can pass, the substances through which electricity can pass, जिसके बीच में से Electricity पास हो सकती है वो होते हैं Conductors. फॉर एग्जांपल जितने मेटल्स हैं हमारे पास, कॉपर है, एल्यूमिनियम है, सिल्वर है, ये सारी ही गुड कंडक्टर ऑफ द क्या है, Electricity है। आपने देखा है कि आपकी वायर्स जो होती हैं कॉपर की, एल्यूमिनियम की बनी होती, आयरन भी क्या है, कंडक्टर ऑफ द Electricity है। आयरन की चीज़ों को भी करंट आप टच करोगे आयरन से तो करंट लग जाएगा आपको, क्योंकि उसमें से करंट क्या है, पास हो सकता है। आपकी बॉडी क्या है, कंडक्टर है या इंसुलेटर है? अगर आप ऐसे Electricity को हाथ लगाओगे तो आपकी बॉडी में से करंट फ्लो करेगा, मीन्स आपकी बॉडी भी एक कंडक्टर है, वाटर भी एक कंडक्टर है। तो ऐसे ही जो चीज़ें जिनके बीच में से Electricity पास हो सकती है, जिनके बीच में से Electricity पास हो, वो सारे ही सब्सटेंसेस, वो सारी ही चीज़ें क्या होती हैं, कंडक्टर होती हैं। आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हो, वाटर भी आ सकता है आंसर में। तो इंसुलेटर होते हैं जिनके बीच में से Electricity पास नहीं होती। जैसे अभी हमने एक वायर देखी, इसके ऊपर प्लास्टिक कवर का होना क्यों इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आप कि उसके बीच में जो मेटल की वायर है उसमें से करंट जा रहा है, तो आप उसको कैसे पकड़ोगे? इसी वजह से उसके ऊपर प्लास्टिक कवर चढ़ा दिया, क्योंकि प्लास्टिक जो है ये इंसुलेटर है। इंसुलेटर होते हैं जिनके बीच में से Electricity पास नहीं हो सकती। इंसुलेटर का काम क्या होता है, the substances through which electricity और Current हम लिख सकते हैं, through which current will not pass, वो सारे सब्सटेंसेस क्या होते हैं, इंसुलेटर। लाइक प्लास्टिक है, और कौन सा हो सकता है, वुड है, रबड़ है, पेपर है, तो ये सारे ही क्या हैं आपके पास, इंसुलेटर्स हैं। तभी तो आपके जो शूज़ हैं, जहाँ जो आपके सैंडल्स हैं, चप्पल होती है, वो नीचे से आप देखते हो कि रबड़ की बनी होती है। क्यों? क्योंकि आप चलते हो कहीं पे भी वायर हो सकती है, आपका पैर टिक जाए। जब आप कई बार आपको ये सजेस्ट किया जाता है कि कोई स्विच को ऑन करना है, आपने कोई इलेक्ट्रिकल अप्लाइंसेस के को हैंडल करना है, तो ऑलवेज़ आपको चप्पल शूज़ डालने चाहिए, क्योंकि वो प्लास्टिक के होते हैं, वो इंसुलेटर होते हैं, हेल्प करते हैं आपको क्या करने में, प्रोटेक्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल शॉक से। ऐसे कभी भी आप चलो तो हमेशा आप अपने शूज़ वियर करके चलो, क्योंकि नीचे कोई इलेक्ट्रिक वायर भी हो सकती है, आपका पैर उस पर आ सकता है, तो आपको शॉक भी लग सकता है। तो आपको प्रोटेक्ट करने के लिए आपकी जो चप्पल्स होते हैं हमेशा देखो कभी नीचे मेटल से नहीं बनी होती, देखा है कभी शूज़ के जो सोल होते हैं हमेशा ही रबड़ के बनते हैं, ताकि आपको एक इंसुलेशन प्रोवाइड हो, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए। देखो कितना टेक्नोलॉजी है हमारे पास हर एक चीज़ के अंदर। तो ये था आपके पास कंडक्टर एंड इंसुलेटर के बारे में स्टूडेंट्स। तो I hope you will like this video. This is the chapter regarding electricity and circuit. If you have any question you can ask any time through texting us. You can send us your email ID if you need the PDF of this chapter. Thank you so much.